तो चलिए हम ब्रत में खाने वाली आलू की सबजी को बहुत जवर्दस तरीके से बना के तयार करते हैं इसे बनाने के लिए हमने पिलेट में दो मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिये हैं जिसे मैंने छोटे पिस में काट लिया है एक चमच घीसा हुआद रख लिया है दो हरी मीड थोड़ी से मूंखफली और थोड़ी से करी पत्ता को लिया है गैस पे हमने कडाही को चड़ा लिया है अब इसमें हम एक से डेड़ चमच तेल या घी डाल लेंगे ब्रत में आप जो खाते हैं वो डाल लें अब इसमें हम मूंखफली को डाल लेंगे मूंखफली को हमें धीमी याज पे एक से दो मिनट भून लेना है मूंखफली हमारे च्छे से भून चुकी है तो चलिए ऐसे हम निकाल लेते हैं अब इसमें हम फिर से एक से डेड़ चमच घी डाल लेंगे आधा चमच इसमें हमें जीरा डाल लेना है साथ में कटी हुई हरी मिर्च और अधरक को डाल ले इसके साथ ही हमें आलू को भी डाल लेना है आलू को हमें धीमी आज पर गुल्डन ब्राउन कलर आने तक भून लेना है अब इसमें हम करी पत्ता डाल लेते हैं करीपता का टेस्ट इस सबजी में बहुत अच्छा आता है तो आप ज़रूर डाल लें यह आलू के सबजी खाने में इतनी टेस्टी लगती है कि पूरे नवरात्री आप इसे बना सकते हैं, खा सकते हैं बनाने में कोई ज्यादा समय भी नहीं लगता है देखे आलू हमारे अच्छे से भून चुकी है अब इसमें हम ब्रत में खाने वाला सेंधा नमक डाल लेंगे स्वाद के नुसार साथ में कुटु भी काली मिर्च को भी डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम भून लेंगे आलू देखिए अच्छे से भून चुकी है तो चलिए इसमें हम मूँफली को डाल लेंगे यदि इस समय आपके पास भूना हुआ मखाना हो तो भू भी आप डाल सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए इसे हमने प्लेट में निकाल लिया है साथ में मैंने उपर से किस्मिस को डाल लिया है किस्मिस का भी टेस्ट इस सबजी में बहुत अच्छा आता है तो आप जरूर डालें ये सबजी देखने में ही इतनी अच्छी है तो खाने में कितनी अच्छी लगेगी इस रेश्पी को एक बार आप जरूर ट्राइ करें और यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती हो तो हमारे चैनल रामरती की रसोई को जरूर सस्क्राइब करें सब्सक्राइब करने की को पैसन लगते बिलकुल फ्री होता है तो आप भी बिफीकर होके जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं यह सब्सक्राइब कैसी लगी